So hello everyone, welcome to Engineers Career Point platform. So आज का जो ये मेरा वीडियो है ये हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन में जो असिस्टेंट इंजीनियर और मोटर व्हीकल ऑफिसर से रिलेटेड जो 8 सितंबर को एग्जाम हुए हैं उसके मेन से रिलेटेड है, और जो आपका स्क्रीनिंग टेस्ट हुआ है उसके आपके बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं कि सर कितना cut off जाएगा, कब तक शॉर्ट लिस्टिंग आएगा, so that we start preparation for the mains examination, right. यही मेरा एजेंडा है आज का वीडियो का। Are you waiting for the screening test answer key and the cut off? देखो नॉर्मली जो प्रोसीजर फॉलो होता है वो क्या है कि आपको आपका एग्जाम होगा, स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, उसके बाद इमीडिएटली इवनिंग में नॉर्मली जो हरियाणा ने ट्रेंड फॉलो किया है, इमीडिएटली इवनिंग में या नेक्स्ट डे तक मैक्सिमम आप लोगों को उसका आंसर किया जाता है, रिस्पॉन्स शीट आ जाता है और आपको टाइम मिलता है उसकी डिस्क्रिपेंसीज को लेके आपको रेज करने का, जो भी उसमें प्रॉब्लम्स होती हैं, डाउट होता है, तो वो आप अपने चैलेंज जो है वो रेज कर सकते हैं और वो एक वीक का प्रोसेस होता है। नाउ अभी तक 8 सितंबर के बाद आज 11 तारीख हो चुकी है, 2-3 दिन हो चुके हैं, तो अभी तक कोई आंसर की नहीं आई है और ना ही कोई ऐसा रिस्पॉन्स शीट, ना ही चैलेंज करने को लेके कोई ऐसा अभी तक न्यूज आया है। Now the mains exam is going to held on thirtieth of September. 30 सितंबर को आपका इसका जो है वो मेंस का एग्जाम होना है। इसमें आपका असिस्टेंट इंजीनियर का, मैकेनिकल का, सिविल का, इलेक्ट्रिकल का, पंचायत राज का इलेक्ट्रिकल का और मोटर व्हीकल ऑफिसर का आपका मैकेनिकल का, इसका 30 सितंबर को आपका मेंस का एग्जाम है। आज से आप लोगों के पास 18-19 दिन है। नाउ थोड़ा सोचो कि अगर सपोज आज आंसर किया जाता है तो आपके पास 4-5 दिन का वो टाइम देंगे, उसके बाद वो शॉर्टलिस्टिंग निकालेंगे, चेक करेंगे, करेक्शन करेंगे, तो ये प्रोसेस लेट हो जाएगा। नाउ द न्यूज इज कि देर में भी चांस कि इसका आप लोगों को आंसर की या आपको चैलेंज करने का ऑप्शन ना मिले, डायरेक्टली आपको शॉर्टलिस्टिंग आ जाए। अभी हरियाणा ने किया भी है, अभी मेरे को अभी एग्जाम का तो नहीं ध्यान में आ रहा कौन सा है, उसमें उन्होंने डायरेक्टली आपको शॉर्टलिस्टिंग दे दिया कि यस ये शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स हैं जो मेंस के एग्जाम के लिए अपीयर होने वाले हैं। नाउ इस चीज को ध्यान में रखते हुए कि अगर ऐसा हो गया और अगर सपोज अगले 1-2 दिन तक अगर नहीं आया आंसर की या चैलेंज करने का नहीं आया, तो आप मान के चलना कि डायरेक्टली आपको शॉर्टलिस्टिंग आएगा और उसके बाद देर में भी चांस आपको 10 दिन, 12 दिन या 15 दिन आपको मिल जाएंगे जिसमें आप लोग अपना मेंस का प्रिपरेशन कर पाएंगे। नाउ मेरा आप लोगों को अब सजेशन क्या है, मेरा अब आप लोगों को सजेशन ये है कि आप लोगों को अब मैं बोल रहा हूं कि भी मेंस का प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। मैंने पहले भी वीडियोस में बोला था कि जिस दिन आपका प्रीलिम्स हो जाएगा और जिसको लगेगा कि ठीक है मेरा चाहे बॉर्डर लाइन केस है, चाहे कम बन रहे हैं, मतलब बहुत ज्यादा कम बन रहे हैं, ऑब्वियसली उसको तो फायदा नहीं होगा करने का, लेकिन कईयों को लग रहा होगा कि यस, जैसे मैं एग्जांपल लूं कि एई सिविल के अंदर अगर किसी का मार्क्स 65 70 के आसपास जनरल कैटेगरी की अगर मैं बात करूं तो उसको लग रहा होगा कि यस मेरे चांसेस हैं नेक्स्ट राउंड के लिए उसमें शॉर्टलिस्ट होने के लिए। तो अगर आपको ऐसा लग रहा है, अब ये चीज हर चीज के हर किसी के साथ एप्लीकेबल है, मैकेनिकल, सिविल, इलेक्ट्रिकल, हर ब्रांच के साथ एप्लीकेबल है कि अगर आपको लग रहा है कि यस इतना शॉर्टलिस्टिंग चला जाएगा और वो बॉर्डर लाइन केस होगा, जिसको भी ये फील आ रहा होगा कि मेरा होगा कि नहीं होगा और मैं बॉर्डर लाइन केस पे हो सकता हूँ या इधर या इधर दो चार नंबर ऊपर नीचे का फर्क पड़ेगा, तो मेरा आप लोगों को सजेशन ये है कि आप लोग अपना मेंस का प्रिपरेशन जो है वो स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि अदरवाइज अगर आप वेट करोगे कि शॉर्टलिस्टिंग आएगा तब स्टार्ट करेंगे, बिलीव मी फ्रेंड्स टाइम बहुत कम बचेगा आपके पास और वो नहीं कर पाओगे। मेंस का प्रिपरेशन कैसे करना चाहिए आपको, बड़ा सिंपल सा तरीका है, ऑल्दो कि उसका मैं आपको एक डेडिकेटेड वीडियो एक अलग से बना के भी मैं आपको दूंगा कि मेंस के लिए आपको कैसे प्रिपरेशन करनी है। हल्का सा मैं बता देता हूं, लिख के करना स्टार्ट करना है। थ्योरेटिकल क्वेश्चन हो, न्यूमेरिकल क्वेश्चन हो, आपको लिख के करना है, क्योंकि अभी तक आप लोगों को आदत नहीं है लिखने की। हम लोग कसूर निकाल रहे हैं HPSC का कि वो मार्क्स नहीं दे रहे हैं, उसके साथ रिलेशन नहीं है। आप लोगों को एक्चुअल में लिखने की हैबिट नहीं रही है, क्योंकि अभी तक आप नॉर्मली जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम देते हो उसमें आप लोग ऑब्जेक्टिव का अप्रोच होता है, आपको सिर्फ आंसर फाइंड करने तक का अप्रोच है, लेकिन इसमें आपको चीजों को डिटेल में लिखना है, अच्छे तरीके से ब्यूटीफाई भी करना है, सुंदर लिखना है और सही लिखना है, सटीक लिखना है, बहुत ज्यादा नहीं लिखना, बहुत कम नहीं लिखना। As per the requirement of the question के हिसाब से आपको उतना सा पार्ट आपने कवर करना है। तो मेरा आप लोगों को सजेशन ये है कि आप लोग, अगर आपको लग रहा है कि यस मेरा शॉर्टलिस्टिंग आ सकता है और वेट कर रहे हो आने का शॉर्टलिस्ट, तो मैं आपको सजेशन दे रहा हूं कि आप लोग अपना मेंस का प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दीजिए। क्वेश्चन प्रैक्टिस चल रहा है, मेंटर्स करवा रहे हैं, सिविल का डेली बेस पे दो दो तीन तीन क्लासेस चल रहे हैं, जिसमें डेली बेस पे आप लोगों को न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करवाए जा रहे हैं, सब्जेक्टिव और मैकेनिकल में, सिविल में प्रैक्टिस करवाए जा रहे हैं। और क्वेश्चन बैंक भी आपको प्रोवाइड किया गया है, जिसमें आप लोग उसका क्वेश्चन को आंसर लिख के आप उसको टीचर को चेक करवाइए। अभी हिमाचल का पेपर भी है, अभी संडे को पेपर है, मैंने उसके दो फुल मॉक टेस्ट भी अभी रिलीज किए हैं और बहुत ही जल्दी हरियाणा के लिए भी हम लोग मॉक टेस्ट उसका बन रहे हैं। तो मोस्ट प्रोबेबली हम लोग दो या तीन फुल मॉक टेस्ट आप लोगों को भी रिलीज करेंगे, लेकिन वो एंड में करने हैं जाके, जिसको आपको पूरा बैठना है, अपने टाइम ढाई घंटे के लिए बैठना है और लिखना है और उसको टीचर से पूरे को चेक करवाना है। लेकिन वो आप तभी लिख पाओगे फ्रेंड्स कि अगर आपने प्रैक्टिस किया है लिखने का। तो मेरा सजेशन ये है कि आप वेट मत करो शॉर्टलिस्टिंग आने का, आप अपना प्रिपरेशन जो है वो स्टार्ट कर दीजिए। एक और चीज मेरे को आपको बताना था इसके अंदर कि आप लोगों को अभी जैसे कॉल्स आ रहा है कि सर हमें मेंस का प्रिपरेशन करना है, मेरे को अभी तैयारी करनी है, तो आपका मॉड्यूल है, यस हमारा मॉड्यूल है, और उसमें जो हमने चार्जेस रखे हुए थे वो सेम थे जो हमने प्रीलिम्स के टाइम पे किया है। अभी हमने मॉड्यूल को थोड़ा शॉर्ट कर दिया और प्राइसिंग भी रिड्यूस कर दी है। तो अगर आप लोगों में से कोई इंटरेस्टेड है जो इसको मॉड्यूल को लेना चाहता है तो आप वेबसाइट पे जाके लिंक दिया हुआ डिस्क्रिप्शन में, डायरेक्टली जहां से जाके ज्वाइन कर लीजिए। इसमें आपका मेंस का सारा पार्ट कवर हो जाएगा, प्रीलिम में जो कंटेंट हमने कवर किया था वो सारा वहां पे आपको पड़ा है, और इसमें इंटरव्यू मॉड्यूल भी इंक्लूडेड है, क्योंकि अब आप बहुत नजदीक आ गए हो। अभी फोर टाइम्स बुला रहे हैं, फिर टू टाइम्स ही तो बुलाने हैं, राइट। तो आप लोग जो है इसका मॉड्यूल को ज्वाइन करके अपना मेंटर के साथ क्वेश्चन प्रैक्टिस करना जो है वो स्टार्ट कर दीजिए। Thank you and all the best to all of you.